श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरुजी द्वारा श्री जी निकुंज अजीजपुरा कोसी कला मथुरा में श्री गोपेश्वर गोपी शिव महापुराण कथा पूर्ण हो चुकी है। आज 9 नवंबर अंतिम दिन की कथा में गुरुजी ने पांच बेलपत्र, पीले चावल और सफ़ेद पुष्प वाला बिल्कुल नया कर्जा मुक्ति उपाय बताया है। बड़े से बड़ा कर्जा चूकना तय है। बिल्कुल नया उपाय आप इस वीडियो के अंत में देख सकते हैं। कई लोगों के प्रश्न आ रहे हैं कि अमरबेल कैसी दिखती है, कौन से पेड़ पे मिलती है, तो अमरबेल परजीवी है, इसलिए आप किसी भी पेड़ से इसे प्राप्त कर सकते हैं और वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं किस प्रकार पेड़ में अमरबेल लगती है। आप अमरबेल का थोड़ा सा भाग भी ले आएंगे और यदि आप किसी पेड़ के ऊपर भी डाल देते हैं तो अमरबेल उसी पेड़ पर बढ़ने लग जाती है। साथ ही कल गुरुजी ने तीन दिन में विपत्ति दूर करने वाला कनेर के पुष्प वाला विशेष उपाय बताया था। ये उपाय आज हम आपको वीडियो के माध्यम से करके बताएंगे। आप वीडियो के माध्यम से देखकर समझ सकते हैं कि कनेर के पुष्प का उपाय कैसे करना है, किस जगह पे किस तरह से उसे स्पर्श कराना है और कैसे अर्पित करना है। आप वीडियो को देखकर आसानी से समझ सकते हैं। आज 9 नवंबर सातवें दिन की कथा में गुरुजी ने एकांतेश्वर महादेव से जुड़े हुए तीन विशेष उपाय बताए हैं। साथ ही कुछ विशेष पत्र पढ़े हैं और उपयोगी जानकारियां दी हैं। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से देंगे। किसी कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुनी है तो पूरी कथा का रास्ता तो आपको एक छोटे से वीडियो से प्राप्त हो जाएगा। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। भोलेनाथ के मंदिर में कुछ भी अधूरा अर्पित नहीं किया जाता, कोई भी चीज़ अधूरी अर्पित नहीं की जाती है, वो पूर्ण अर्पित की जाती है, क्योंकि भोलेनाथ को पूर्ण समर्पण चाहिए। ऐसा नहीं कि आप मंदिर जा रहे हैं या शिव महापुराण कथा में जा रहे हैं पर आपका मन घर में लगा है, बाहर चप्पल रखी है उसमें लगा है, कौन किसके बारे में क्या बोल रहा है उसमें मन लगा है। आप भोलेनाथ की भक्ति में लगे हुए हैं तो पूरी श्रद्धा से भोलेनाथ जी की भक्ति कीजिए, तभी भोलेनाथ की कृपा आपको प्राप्त होती है। बढ़ते हैं आशी कथा की दूसरी जानकारी की ओर। शिवानी गुप्ता जी पत्र लेकर आई। मेरे पति का नाम सचिन है। मेरे पति के मुंह में एक छाला हो गया, जांच हुई जिसमें कैंसर निकला। इसके बाद मेरी बहन ने जांच कराते रहने को कहा, साथ ही शिव जी का पशुपतिनाथ व्रत करने को कहा, साथ ही शिव भक्ति करने को कहा। मैंने पशुपतिनाथ व्रत किया और शिवलिंग पर जल चढ़ाकर, बेलपत्र चढ़ाकर, औषधि रूप में प्राप्त करके बेलपत्र और जल पति को देना मैंने शुरू कर दिया। इसके बाद डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने कहा कैंसर और फैल जाए उससे पहले ऑपरेशन करा लेना चाहिए, तो हमने ऑपरेशन करा लिया। उनके मुख में से अठारह गठानें निकाली गईं। इसके बाद बाबा की कृपा का क्या वर्णन करूं, उन गठानों की जांच की रिपोर्ट आई तो उसमें कैंसर नहीं था। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। धर्मवती जी पत्र लेकर आई। आठ फरवरी दो हज़ार तेईस में मैं सीहोर कुबेरेश्वर धाम गई। वहाँ से जो मुझे मिला मैं उसका वर्णन नहीं कर सकती। मेरे छोटे बेटे के बचपन से एक आंख की रोशनी नहीं थी। डॉक्टर ने कह दिया था जीवन भर ऐसा ही रहेगा।
मैं उसे रोज एक लोटा जल देती, वो मंदिर में चढ़ा कर आता और उसे अपनी आंखों में लगा लेता। मैंने सीहोर से लाए रुद्राक्ष का पानी शिवलिंग पर चढ़ाती और वो जल प्राप्त करके अपने बेटे की आंखों में लगा देती। गुरुदेव, बाबा का क्या गुणगान करूं, जो हो नहीं सकता था वो मेरे बाबा ने किया। बेटा बोलता था, मुझे एक आंख से नहीं दिखाई देता, क्या मेरी कभी सरकारी नौकरी नहीं लग सकती है? बाबा की कृपा से रुद्राक्ष जल से धीरे धीरे आंख में रोशनी आ गई और बेटा सभी मेडिकल टेस्ट में भी पास हो गया है और इंडियन नेवी में चयनित हो गया है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। सुख और आनंद में अंतर होता है। होटल में जाकर अकेले बैठकर खा लेना सुख है, बल्कि थोड़ा सा भोजन बनाकर ले जाकर पूरे परिवार के साथ बैठकर खा लेना आनंद है। स्वयं खाना स्वीकृति है, छुड़ाकर खाना विकृति है और बांटकर खाना ये हमारे भारत की संस्कृति है। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। गुरुजी ने बताया, हम जहाँ पर रुके हुए हैं वहाँ पर एक काउंटर में एक ने पत्र दिया और पत्र में लिखा था, मेरे बेटे के हृदय में छेद है, बहुत गरीब हैं हम, मैं दूसरे के घर में बर्तन मांजने का कार्य करती हूँ। डॉक्टर ने ऑपरेशन की बोल दिया है और ये भी बोला ऑपरेशन के बाद भी जिम्मेदारी नहीं है, पता वेंटिलेटर में ही पड़ा रहना पड़े। किसी जगह पर मैं बर्तन मांजने गई और उस दिन वह कथा चल रही थी जिसमें आपने पीपल के पत्ते का उपाय बताया था, जो मैंने सुन लिया और पीपल के पत्ते का अग्रभाग का सेवन मैंने अपने बच्चे को कराया। साथ ही अशोक सुंदरी माता का स्मरण करते हुए मैंने उपाय प्रारंभ किया। इसके बाद मैंने सरकारी हॉस्पिटल में अपने बच्चे की जांच कराई तो उसके हृदय का छिद्र बाबा की कृपा से भर चुका था। महिला ने रवे का हलवा स्टील की कटोरी में, जिसमें सेलो टेप लगा हुआ था, कटोरी उन्होंने पत्र के साथ रखी। वो अगर सुन रही है तो उनके स्मरण में रहे, वो ठाकुर जी ने भोग लगा लिया है और बाबा ने पा लिया है। इसके बाद गुरुजी ने बताया, मैंने मेरी सेठानी से पेमेंट एडवांस में ले ली थी। तो सेठानी ने कहा, अभी तो दिवाली में टाइम है, अभी क्यों एडवांस में ले रही हो? तो मैंने कहा, मुझे भंडारा कराना है। तो सेठानी बोली, आठ सौ रुपये में कैसे भंडारा होगा? तो मैंने कह दिया, कोसी में मेरा महादेव कोसी आया है और मैंने आठ सौ रुपये में तीन किलो पूरी सब्जी बनाकर उसका वितरण कथा पंडाल में करके आई हूँ, क्योंकि मेरा बेटा ठीक हो गया है। ये पत्र पढ़ते हुए गुरुजी भी भावुक हो गए थे। क्या आप भी भावुक हुए? कमेंट बॉक्स के जरिए ज़रूर बताइएगा। बढ़ते हैं आज की कथा की छठवीं जानकारी की ओर। गुरुजी की जो अगली कथा है वो 15 नवंबर से 19 नवंबर धुलिया महाराष्ट्र में होने वाली है। और इसके बाद जो गुरुजी की अगली कथा है वो 21 नवंबर से 25 नवंबर नासिक महाराष्ट्र में होगी। और इसके बाद जो गुरुजी की अगली कथा है वो 28 नवंबर से 2 दिसंबर ददरुआ धाम में होने वाली है। और अगले महीने जो दिसंबर की जो कथा रहेगी वो 5 दिसंबर से 11 दिसंबर बड़े जटाधारी चले गांव में रहने वाली है।
फिर गुरुजी की जो अगली कथा है वो 16 दिसंबर से 20 दिसंबर अमरावती में होगी। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। एकांतेश्वर महादेव को चढ़ाया गया एक पत्ता, एकांतेश्वर महादेव को चढ़ाया गया एक बूंद जल, एकांतेश्वर महादेव का किया गया दर्शन हमारी इकहत्तर पीढ़ियों तक चलता है और उसका सुख हमारी इकहत्तर पीढ़ियां भोगती हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। आपको एकांतेश्वर महादेव को ढूंढने की भी ज़रूरत नहीं है। आप अपने काम करते रहो, अपने कार्य करते रहो। बीच में कहीं आपको एकांतेश्वर महादेव के दर्शन हो तो ज़रूर करें। जिसका बच्चा मंद बुद्धि हो, चित्तवृत्ति से कमज़ोर हो, शरीर से कमज़ोर हो, तो गाय का दूध का दही बना लो और एकांत में कहीं शिवलिंग मिल जाए तो पांच बेलपत्र पहले समर्पित करो और फिर जो दही बनाकर लेकर गए हो दही को अर्पित करो। इसके बाद उस बेलपत्र और दही को वापस उठाकर घर ले आओ। बेलपत्र और दही उठाने के बाद जल से शिवलिंग को स्नान ज़रूर कराएं और चंदन लगाकर त्रिपुंड ज़रूर बनाएं। अब ये उपाय आपको कब करना है पहले ये समझिए। प्रदोष के दिन करेंगे तो अच्छी बात है, या फिर सोमवार की अष्टमी जिस दिन पड़े उस दिन भी आप ये उपाय कर सकते हैं। अभी सोमवार की अष्टमी आने वाले सोमवार में आने वाली है तो आप इस दिन भी ये उपाय कर सकते हैं। या फिर प्रत्येक माह की मासिक शिवरात्रि, मासिक शिवरात्रि भी अभी आने वाली है दो दिन बाद, उसमें भी आप ये उपाय कर सकते हैं। जो बेलपत्री लाए हो पहले बेलपत्र दे दो, अगर खाते बन जाए तो खिला दे उस बच्चे को, नहीं तो उसे सुखाकर गोली बनाकर फिर आप दे सकते हैं। और जो दही लेकर आए हो बच्चे को तीन टाइम सुबह दोपहर शाम खिला दो। मात्र आपको ये उपाय एक दिन करना है। उपाय के बाद बेलपत्र और दही का उपयोग भी आपको सिर्फ एक बार ही करना है, मतलब एक दिन करना है। ये उपाय गुरुजी ने चार से पाँच बार करने को कहा है। बच्चे की चित्त वृत्ति ठीक होती है। यदि बच्चे की लार भी बह रही है, लार गिर रही है तो वो भी ठीक हो जाती है और बुद्धि से प्रबल होने लगता है बच्चा। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर। संगीता जी पत्र लेकर आई। अपने बच्चे का गरीबी में गुजर बसर करती हूँ, कोई कमाने वाला नहीं है, छोटे छोटे बच्चे हैं, बच्चों के पिताजी भी गुजर गए हैं। शिव जी पर चढ़ी बेलपत्र और जल का क्या वर्णन करूँ। बच्चेदानी में गांठ हो गई, गठान के अंदर का पानी निकाल कर उसकी जांच हुई और डॉक्टर ने कैंसर बता दिया। बच्चे पूछते हैं क्या हो गया माँ, बच्चों को क्या बताऊं मुझे कैंसर हो गया। छोटे बच्चे रोते देख कहते हैं, सीहोर वाला महाराज कहता है टीवी पर सारी समस्या का हल एक लोटा जल है, मैं चढ़ाऊंगा और बेलपत्र भी लाकर दूंगा। तीन चार दिन हम जांच कराते रहे, तभी मुंह और नाक से भी खून आने लगा, क्योंकि डॉक्टर ने फोर्थ स्टेज का कैंसर बता दिया था। मेरे बच्चे मेरा मुंह पोंछ देते थे। हम दवाई लेकर घर आ गए। मेरे एक बच्चे ने पशुपतिनाथ व्रत किया, आटे का हलवा बनाते समय हाथ जला लिया। पशुपतिनाथ व्रत पूरे किए। दूसरा बच्चा रोज जल चढ़ाकर जल और बेलपत्र लाकर देता और कहता चिंता ना कर, मुंह और नाक से खून आना बंद हो गया। हम बहुत रोते। अगली बार जांच कराने गए तो फिर से डॉक्टर ने गांठ से पानी निकालकर जांच कराने भेजी तो रिपोर्ट नॉर्मल आ गई, कैंसर नहीं था। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की दसवीं जानकारी की ओर। ये आज की कथा का बिल्कुल नया उपाय है, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपने किसी को पैसे दिए हैं और वो आपका पैसा लौटा नहीं रहा है, या आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है, आपने सारे प्रयास कर लिए पर आपका पैसा वापस नहीं आ रहा है, ये उपाय आप अगर कोई आपका पैसा लेकर चला गया हो या फिर आपके सर पर बहुत ज़्यादा कर्जा हो, खर्चा हो, बहुत पैसे का लोड हो, तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको पांच बेलपत्र की आवश्यकता होगी। बेलपत्र आपको ऐसी लेना है कि जो कहीं से भी खंडित ना हो, पूर्ण हो, और पांच सफ़ेद पुष्प लेना है। पांच हलाद्री अक्षत मतलब पांच हल्दी से किए गए पीले चावल आपको ले लेना है और पीले चावल भी आपको ऐसे लेना है कि चावल कहीं से भी खंडित ना हो, पूर्ण हो। तो किसी एकांतेश्वर महादेव शिवलिंग पर आपको ये उपाय करना है। ऐसा शिवलिंग जहाँ एकांत में हो, जहाँ कोई नहीं जाता हो, वहाँ पर आपको जाकर इस उपाय को करना है। यदि आपको एकांत में कोई शिवलिंग नहीं मिल रहा है तो प्रत्येक माह में जो शिवरात्रि आती है, मासिक शिवरात्रि आती है, तो आपको किसी एकांत में जाकर पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना है। पार्थिव शिवलिंग का अभिषेक पूजन करने के बाद ये सामग्री आपको अर्पित करना है। सामग्री अर्पित करने का भी एक क्रम गुरुजी ने बताया है, तो ध्यान से सुनिएगा। पहले आपको अक्षत अर्पित करना है, मतलब पीले चावल आपको अर्पित करना है पार्थिव शिवलिंग बना लेने के बाद या एकांत में जो शिवलिंग मिलता है उस पर। उसके बाद आपको पांच सफ़ेद पुष्प अर्पित करना है और अंत में आपको पांच बेलपत्र अर्पित करना है। और सभी चीज़ें आपको एक एक करके ही अर्पित करना है। आपको ऐसा नहीं करना है कि एक बार में पांच चीज़ आपको अर्पित कर देना है, ऐसा नहीं करना है। आपको सबसे पहले पांच चावल अर्पित करना है, चावल के दाने एक एक करके अर्पित करना है, फिर सफ़ेद पुष्प आपको एक एक करके अर्पित करना है, फिर बेलपत्र आपको एक एक करके अर्पित करना है। जब आप बेलपत्र अर्पित करें तो अर्पित करते समय आपको उस व्यक्ति का स्मरण करना है जिससे आपका कर्जा लेना है या कर्जे का स्मरण है। इस प्रकार से आप बाबा से प्रार्थना ज़रूर करें। एकांतेश्वर महादेव की पूजन कर रहे हैं तो वैसे का वैसा ही रहने दें। एकांत में एकांतेश्वर महादेव पार्थिव शिवलिंग बनाकर यदि आप पूजन कर रहे हैं तो आप पार्थिव शिवलिंग के साथ सभी चीज़ों का विसर्जन कर दें। ये उपाय आप रीढ़ की हड्डी या घुटने गैप आने पर भी कर सकते हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की ग्यारहवीं जानकारी की ओर। कभी मौका लगे आप शिवालय गए हैं और आपको शिवलिंग में या शिवलिंग के पास कनेर का पीला पुष्प रखा हुआ दिख जाए, एकाएक ही दिख जाए, मतलब आपको चढ़ाना नहीं है, ना ही घर से ले जाना है। यदि आपको शिवलिंग पर कनेर का पुष्प, पीला पुष्प रखा हुआ दिख गया है तब आपको इस उपाय को करना है। ये विषम परिस्थिति हो, बहुत दिक्कत हो जीवन में, तो उस कनेर के पुष्प को पांच जगह स्पर्श कराते हुए अपने हृदय की बात कहते हुए वापस शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है, तो भी महादेव उसे स्वीकार कर लेते हैं। अब वे पांच जगह कौन सी हैं वो भी समझ लीजिए। सबसे पहले आपको कनेर के पुष्प को गणेश जी के स्थान पर स्पर्श कराना है, फिर जलाधारी में जो कार्तिक जी का स्थान है वहाँ पर अर्पित करना है, मतलब स्पर्श कराना है। इसके बाद आपको अशोक सुंदरी माता के स्थान पर स्पर्श कराना है। इसके बाद जो ऊपर जलाधारी बंदी होती है वहाँ पर आपको स्पर्श कराना है।
इसके बाद आपको त्रिशूल में, त्रिशूल के जो तीन भाग जहाँ पर मिलते हैं उस पॉइंट पे आपको स्पर्श कराते हुए शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अपनी कामना करते हुए अर्पित कर देना है। मात्र इतना कर देने से तीन माह में आपकी कामना पूर्ण हो जाती है और विपत्ति बड़ी है, विकट है तो मात्र तीन दिन में आपकी विपत्ति दूर हो जाती है। विशेष उपाय आप कभी भी किसी भी दिन कर सकते हैं। आज के इन उपायों से लेकर मन में कोई सवाल या क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर टाइप कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।